नमस्कार दोस्तों तो क्या है वो टेकनिक चलिए देर ना करते हुए आपके साथ में शेयर करती हूँ अगर उससे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए बैल आइकोन को भी हिट कर लीजिए चक्ता कि भविश्य में आने वाली सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आप लोग को मिलते रह है दोस्तो एक और चीज में आप लोग को वतादू कि आज मैं जिस स्टेज पे हूँ मैंने जो-जो अपनी लाइफ में अचीव किया है इसी टेकनिक की बदॉलत किया है मेरी पसंद की शादी हुई आज मेरा पसंद का घर है मेरे पसंद की कार है आज मैं जो भी हूँ वो इस टेकनिक की बदवलत हूँ, तो ध्यान से सुनिएगा, जैसे प्रोसेस में बता रही हूँ, इसको पूरा फॉलो कीजिएगा, बीच में इसके बिल्कुल मत कीजिएगा, तो चलिए शुरू करते हैं. हमें, दिन में, पूरे 24 घंटे में कभी एक समयं, जिस समय आप पूरी तरह से फ्री रहते हैं, आपको कोई डिस्ट्रब ना करता हो, पूरे 24 गंटे में कोई सा भी वो समय हो सकता है सवेरे का शाम का रात का या फिर दिन का कोई भी समय हो सकता है ठीक है उस समय में आपको लेना है एक कांच का ग्लास ले उसमें पानी ले लिजी ठीक है एक कांच का ग्लास लेना है उसमें आपको पूरा पानी भर लेना है अब सब्सक्राइब सब्सक्राइब तो आपको क्या करना है दिन में 24 गंटे में से जब भी आफ फ्री है एककाच के ग्लास में पानी ले लीजेए इसके अलावा और कोई सा भी नहीं आज के गलास में पानी ले लीजिए घर में जहाँ पर भी आपके पूजा का इस्थान है घर का जो मंदिर है वहाँ पर इस गलास को लेकर आपको बेट जाना है अब आपको क्या करना है इस गलास को आपको अपने बिल्कुल नजरों के सामने रखना है कि आपको ये गलास दिखता रहे अब आपको बिल्कुल पहले तो अपने माइन को एक आगर करना है अपने दिमाग को एक ऐसी स्थिती में लाना है कि जब आपका उस पर कंट्रोल हो तो उसे केसे लाएंगे हमें meditation करना है जादा से जादा दो मिनिट का meditation होगा गहरी सांसे लेनी है और गहरी सांसे छोड़नी है आप चाहें तो ग्यान मुद्रा में बेट सकते हैं इस तरहे से आप चाहें तो सुखासन में बेट सकते हैं जैसे भी आप comfortable हो उस stage में बेटना है एसा नहीं हो कि आप uncomfortable ही बेटे हैं फिर आपका ध्यान बार-बार उस तरफ जा रहा है कि हम ऐसे बेट गए ऐसे बेट गए कैसे भी आप बेटे हैं बस comfortable बेटिए ठीक है थोड़ी देर आँखे बंद करके गहरी सांस लें गहरी सांसे छोड़ें ठीक है जब आपको लगे क पेर्षण है मतलब आपका दिमाग आपकी सुना रहा है दिमाग में छोटे-मोटे कहयाल है वो बिल्कुल भी नहीं आरहे है कुछ भी नहीं ठीक है रहा है आप जैसा कहे रहे हैं बसronauts और इसबीच में आपको कोई डिश्चरूब में आता है fewशिह सीध कि उसे किया खू अब आपको लगातार उस glass को देखना है अपकी नजरे बिलकुल भी उस glass से हटना नहीं चाहिए थीकिए उस glass को आप देखते रहें और जो भी आपकी मनो कामना है उसको दिमाग मे लाएं ठीक है? सबसे पहले तो आपको क्या करना है? उस glass को देखते समये सबसे पहले अपने भगवान को जिस भी भगवान पर आपकी अटूट आस था है जिस भगवान को आप सबसे ज़्याधा मानते हैं जो भी शक्ती हो ये कोई धर्म से related विडियो भी नहीं है, ये किसी जाती से related नहीं है, इसको मुस्लीम, हिंदू, सीख, इसाई कोई भी कर सकता है, तो आप जैसे अगर आप दूसरे धर्म से बिलॉंग करते हैं, घर में मंदिर नहीं है, कुछ नहीं है, तो जहां पर भी एक हमारी जो आस्था का जरिया होता है, वहां पर आप बैठके इसे करें, ठीके, अब आप उस ग्लास को लगातर देखते हुए, आपके जो इस्ट है, जिस पर आपको विश्वास है, जो आपकी बात सुनते हैं, आपको उन्हें पहले धन्यवाद करना है, ठीके, शुक्रिया अदा करना है, उन उन्होंने आपको ये लाइद दी, उन्होंने आपको ये दिमाज दिया, उन्होंने आपको ये आखे दी, उन्होंने ये सांसे दी, ठीके, इसका आप शुक्रिया अदा करें, ताकि आपकी जो एक शुक्रिया जब हम अदा करते हैं, तो अंदर से गुड़ वाइब्रेशन आती हैं ठीक है happy वाली जो vibrations होती हैं हम शुक्रिया का बदा करते हैं जब हम खुश होते हैं ठीक है तो जब हम खुश होंगे तो वो happy वाली जो vibrations आएंगी वो direct हमारे universe के पास जाती है ठीक है तो आपको खुश होके और शुक्रिया अदा करना है फिर आपको उस glass को लगातार आपको यह सोचना है यह कहना है कि थेंक यू गॉड थेंक यू भगवान या जो भी थेंक यू आपने मुझे यह सब कुछ दिया अब मेरी जो यह इच्छा है जो भी आपकी मनो कामना है वो पूरी हो चुकी है ठीके आपको क्या कहना है पूरी हो चुकी है जो भी आपकी मुझे दिखाईए अब आप मुझे उस चीज को दिखा दीजे वो कैसे पूरी हुई है वो कैसी लग रही है आपको बिल्कुल खुशी से अंदर से कहना है आपको बस अंदर से वही वाली फिलिंग आने चाहिए कि जब वह इच्छा पूरी हो जाएगी तो जो फिलिंग आए मुझे विश्वास है कि वह इच्छा सजल्द मुझे विश्वास है कि वह चीज मुझे जल्द सजल्द दिखेगी और बस इतना कहके आपको उस पानी को एक ही घुट में पी लेना है अब यहां पर मैं बता हूँ इसमें साइंटिफिक क्या है सबसे पहले तो हमने गुड vibrations भेजी जिसकी वज़े से यह happy वाली vibration जितनी speed से universe के पास जाती है उतनी ही speed से हमारे पास आती है ठीक है तो मतलब यह जो vibrations गई law of attraction वाली ठीक है कि वो जितनी खुशी से गई उतनी ही खुशी से आई तो वो सारी खुशियां हमारे अंदर ठीक है feel हुई ठीक है और फिर हमने पानी को affirmation दी है कि हमारी इच्छा पूरी हो चुकी है हमारी यह मनुकामना पूरी हो चुकी है और आप भी जानते हैं यह सभी जानते हैं science में ही rule है कि पानी में एक attraction वाली capacity होती है ठीक है पानी में पानी की जो capacity होती है एक magnet type की होती है, यह किसी भी चीज़ को बहुत जल्दी attract करता है, absorb करता है, ठीके, तो जब हमने यह इच्छा उसे बोली, तो उस पानी ने absorb की, ठीके, हमने कांच का ग्लास लिया ताकि वो transparent है, वो सारी हमारी vibration, वो हमारी feeling, हमारी thoughts उस पानी में सीधे जाए, ठीके, और फिर हमने बोलते ही उस पानी को पी लिया, ठीके, अब इससे क्या हुआ, जब हमने वो चीज़े बोली, ठीके, हमने present form में बोली, और positive form में बोली, तो यह सारी चीज़े हमारे subconscious mind में गई, मैंने आपको जो पहले meditation कराया, उससे क्या हुआ, हमने हमारे subconscious mind को activate किया, ठीके, meditation से क्य powerful होता है, कि इसके अंदर अगर कोई चीज बैट जाती है, तो यह ऐसे circumstances बनाने लग जाता है, ऐसी इस्थितिया create करने लग जाता है, कि वो जो हमारी इच्छा है, वो सच में पूरी होने लगती है, तो हमने यह सारी जो positive वाली vibration हमारे तिमाग पे पहुचाई, और हमने subconscious mind तक पहुचाई, और physical रूप में, मतलब उस पानी के रूप में भी हमारे अंदर पहुचाई, अब जब वो चीज हमारे अंदर ही पहुच सुकी है, उस चीज को हम अंदर ले जा चुके है, हमारे अंदर ही include कर चुके है, तो अब हमारे साथ में हम उस चीज को लेके जो कर्म करते हैं, जो भी काम करते हैं, वो सफल होने लग चाते हैं, यह बहुत ही आजमाया हुआ तरीका है, और देखा होगा आपने कई बार सुना भी होगा, एक फिल्म का डायलोग भी है, कि अगर हम किसी चीज को शिदत से चाहते हैं, तो पूरी काइनात उसे हम से मिलाने म मदद करते हैं, तो पूरी काइनात उसे हम से मिलाने में मदद करती है, तो बस यह उसी का तरीका है, कि हम उस मनों कामना को इतना जादा चाहते हैं, कि यह हमने जो यह एफरमेशन भेजी, तो यह पूरी काइनात उसे हम से मिलाने में लगी है, तो यह ही एक तरीका है, यह 100% काम करता है मेरी लव मेरी जोना असम्धोती हुई मेरे साथ में जो जो हुआ वो सब जो मैंने चाहा वो होता गया जहां भी कभी उलजन में फसी मैंने इस टेकनिक को किया और वो जरूर सपल हुई क्या करना है बस इस टेकनिक को डेली आपको एक बार करना है पांच मिनिट लगेंगे मुश्किल से सिर्फ दिन में एक बार आपको इस टेक्निक को डेली करना है कम से कम पचास दिन तक आप इसे ज़रूर करें और आप खुद देखेंगे पचास दिनों के अंदर ही आपकी चापूरी हो जाएगी यह मेरा दावा है ग्यारंटी है आप अगर मैंने जिस तरीके से बताई इस तरीके से अगर आप एक्जिक्यूट करेंगे इस टेक्निक को 100% कोई भी नकार नहीं सकता कि आपका काम ना हो आप कीजे जरूर और फिर जब रिजल्ट मिले तब मुझे कॉमेंट करके जरूर बताएं इ अच्छा को पूरी करने के लिए यह काम किया है बहुत इफ्यक्टिव तरीका है यह आप ज़रूर इसे किजिए फिर मुझे ज़रूर बताएं वजीए पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए जादा से जादा शेयर कीजिए नेक्स वीडियो में मैं फिर मिलूंगी आपसे न झाल झाल